देखिए, बहुत इंतजार और प्रयासों के फलस्वरूप उत्तर प्रदेश TGT/PGT परीक्षा 2020-21 की वैकेंसी आई है। इस वैकेंसी को लेकर बहुत सारे ऐसे पक्ष हैं जिन पर अभी आपको जानकारी नहीं है या आपके मन में बहुत सारे ऐसे प्रश्न हैं जिनके उत्तर आप जानने की कोशिश कर रहे हैं। यदि आप TGT/PGT के अभ्यर्थी हैं तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, पूरी शालीनता से देखिएगा और कुछ पॉइंट्स को नोट्स करते हुए देखिएगा, क्योंकि यदि आप अभ्यर्थी हैं तो इसमें बहुत सारी ऐसी जानकारियों को समावेशित किया गया है जो परीक्षा तक आपके काम आएँगी। आज मैं कुछ ऐसे ही प्रश्नों को लेकर आया हूँ जो पिछले वीडियोज पर आपने कमेंट किए थे, जिनके लिए लगातार संदेश आ रहे हैं, कॉल आ रहे हैं। ऐसे प्रश्नों को आज के वीडियो में शामिल किया है। पीछे आप छह सात मुख्य रूप से विषय देख रहे हैं, इन विषयों पर बारी-बारी से बातचीत की जाएगी आज के वीडियो में। प्रमुख विषय है कि सामान्य शिक्षक और तदर्थ शिक्षक, इन दोनों के जो भारांक अलग-अलग किए गए हैं, इनके जो पूर्णांक अलग-अलग किए गए हैं, उनसे आपकी चयन प्रक्रिया पर क्या प्रभाव पड़ सकता है, आपको अपनी तैयारी की रूपरेखा को कैसे बदलना है, आयोग किस नियमावली के आधार पर आपकी परीक्षा करवाने चल रहा है, उसकी परीक्षा की तैयारियाँ क्या हैं और परीक्षा के लिए कौन सी डेट को आधार मानकर उसने तैयारियाँ प्रारंभ की हैं। नए नियमों पर हो रही परीक्षा की तैयारी आप किस प्रकार से प्रारंभ करें कि आप अपने चयन को सुनिश्चित कर सकें, विज्ञप्ति के बड़े परिवर्तन और बदलाव क्या हैं और विषयवार हमारी सटीक रणनीति क्या हो जिससे हम निश्चित रूप से सफलता अर्जित कर सकें। जैसे विज्ञान वर्ग के विषयों के लिए आपकी रणनीति अलग होनी चाहिए और मानविकी के विषयों के लिए आपकी रणनीति थोड़ी सी अलग होनी चाहिए। इन सब चीजों पर हम लोग बातचीत करेंगे। साथ ही साथ जो हमारा नया बैच है TGT/PGT का ऑनलाइन हमारे इंस्टीट्यूट में, उस पर भी हम लोग बात करेंगे। तो आज इस महत्वपूर्ण चर्चा की हम लोग शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम लोग शुरुआत करते हैं अपने बैच की जानकारी से। दो मिनट में नए बैच की मैं आपको जानकारी प्रोवाइड करूँगा और इसके बाद फिर जितने भी विषय आपको सामने दिख रहे हैं इन विषयों पर बारी-बारी से मैं आपसे चर्चा करूँगा। भारत के सर्वश्रेष्ठ विषय विशेषज्ञों की टीम के साथ टारगेट विद alok online institute में TGT/PGT परीक्षा 2020-21 के सभी विषयों के लिए ऑनलाइन बैच संचालित किए जा रहे हैं। हम लोगों ने एक बैच पहले भी प्रारंभ किया था, लेकिन जब विज्ञप्ति नहीं आई थी, लेकिन जब से विज्ञप्ति आई है, चूँकि आप काफी पहले से हम लोगों के डेमो को देख रहे थे, बहुत बड़ी संख्या में आप सभी लोगों ने संपर्क किया है पिछले दो दिन में, तो एक और बिल्कुल नवीन बैच हम लोगों ने प्लान किया है इस परीक्षा के लिए। इस बैच में जो पढ़ाई लिखाई है वो 6 नवंबर से प्रारंभ होगी और प्रवेश प्रक्रिया इस बैच में आज से ही प्रारंभ हो रही है। आज से लेके अगले 4 दिन आप इस बैच में प्रवेश सुनिश्चित करा सकते हैं। 5 तारीख की शाम तक आप प्रवेश को सुनिश्चित करके अपने एडमिशन को वेरीफाई कर लें। 6 तारीख से इसमें अनवरत रूप से आपकी कक्षाएँ प्रारंभ हो जाएगी। किन किन विषयों के लिए कक्षाएँ प्रारंभ हो रही हैं और बैच से जुड़ने के तरीके क्या हैं, मैं इस पर आपसे डिटेल में बातचीत करता हूं। सबसे पहले तो आपको जिस बैच से जुड़ना है, आइए हमारे संस्थान का एक एथेंटिक WhatsApp नंबर है TGT/PGT के लिए।
इसको आप अपने मोबाइल में सेव करिए। इस पर WhatsApp पर एंट्री TGT/PGT और उसके आगे अपने विषय का नाम लिखकर आप भेज दीजिए। हमारी तरफ से आपको एक विस्तृत आपकी विषय की और कॉम्बिनेशन की जानकारी के साथ मैसेज मिलेगा। उसमें प्रवेश प्रक्रिया होगी, संस्थान की सभी जानकारी होगी और आपको बताया जाएगा कि आप बैच से कैसे जुड़ सकते हैं। यह एक आसान प्रक्रिया है। तीन प्रक्रिया से आप प्रवेश ले सकते हैं। ये आसान प्रक्रिया है, आप इससे प्रवेश ले सकते हैं। WhatsApp करके आप एडमिशन प्रोसेस मंगा सकते हैं और वहां से आप प्रवेश को सुनिश्चित करा सकते हैं। किन किन विषय के लिए प्रवेश आज से प्रारंभ हो रहे हैं? गणित इंजीनियर संदीप तिवारी सर द्वारा, जो बहुत ही अनुभवी है, आप लगातार उनको देख रहे हैं। हिंदी अमरेश भट्ट द्वारा, अमरेश भट्ट सर द्वारा, इंग्लिश हमजा हसनी सर द्वारा, संस्कृत अनिल मिश्रा सर द्वारा। सामाजिक विज्ञान की तीन कॉम्बिनेशन हम लोग चला रहे हैं। इतिहास है, भूगोल है, राजनीति विज्ञान या नागरिक शास्त्र है। गौरव पांडे सर, गौरव नरैयन सर और डॉक्टर ज्योति सिंह जी, ठीक है। तो ये सामाजिक विज्ञान है। गृह विज्ञान शिवांगी जी जो आपको पढ़ा रही हैं, आप लगातार इनके डेमो देख रहे हैं। और विज्ञान, विज्ञान विषय में बदली हुई परिस्थितियों के साथ फिजिक्स और केमिस्ट्री की कक्षाएं कल से प्रारंभ हो रही हैं। आप निश्चित रूप से अपने प्रवेश को सुनिश्चित करा सकते हैं। इसके बारे में अभी मैं विस्तृत बात भी आपसे करना चाहता हूं कि कमीशन से जो सूचनाएं मिल रही हैं वो किस प्रकार जीव विज्ञान के अभ्यर्थियों को लाभ पहुंचा सकती हैं, इस पर भी मैं आपसे भी डिटेल में बातचीत करूंगा। इसके अलावा संस्थान के छह नंबर हैं। आपको अगर कोई भी दिक्कत हो प्रवेश में तो आप इन छह नंबर में से किसी भी नंबर पर कॉल कर लीजिए। कॉल करने का समय है प्रातः नौ बजे से लेकर, आप प्रातः नौ बजे से लेकर शाम को सात बजे तक आप कॉल कर सकते हैं और कॉल करके भी आप अपने प्रवेश प्रक्रिया जान सकते हो और प्रवेश को सुनिश्चित करा सकते हैं। यदि आपके मन में कोई भी संदेह हो, कोई बात हो या आप कुछ पूछना चाहते हैं तो निश्चित तौर पर आप इन नंबर्स पर फोन करिए और इन नंबर्स पर फोन करके आप अपने प्रवेश को सुनिश्चित करा लीजिए। सबसे अच्छा तरीका जो प्रवेश का है और डेमो देखने का है, जैसे मान लीजिए आप इन विषयों में एडमिशन लेना चाह रहे हैं, तो इन विषयों में अगर आप एडमिशन लेना चाह रहे हैं तो एडमिशन से पहले आप ये चाहेंगे कि हम इन विषय के डेमो देखें। डेमो आप कैसे देख सकते हैं, कहां पर आपका बैच चलेगा, किस तरह की वीडियो क्वालिटी होगी, आप बैच को कितनी बार देख सकते हैं अपने वीडियो को, नोट्स आपको कैसे मिलेंगे, इन सब के नमूने को आप आज से ही देख सकते हैं। कैसे देख सकते हैं? डिस्क्रिप्शन में जाइए या कमेंट बॉक्स जो यूट्यूब का दिख रहा है मेरे वीडियो के नीचे, आप कमेंट बॉक्स पे जब क्लिक करेंगे तो वहां पे एक मैसेज पिन है, उस मैसेज में हमारे ऐप का लिंक दिया गया है, उस मैसेज में भी हमारे ऐप का लिंक दिया गया है और डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो वहां पे भी हमारे ऐप का लिंक दिया गया है। Target with alok online institute के ऐप को आप Download कर लीजिए प्ले स्टोर से। उस लिंक को क्लिक करेंगे वो आपको प्ले स्टोर पर ले जाएगा। उस ऐप को आप Download करिए। उस ऐप को जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो वहां पर आप ऐप के जब अंदर जाएंगे तो एक स्टोर मिलेगा। आप, आप जब स्टोर को क्लिक करेंगे इन सभी विषयों के चार चार डेमो क्लास वहाँ पर है ऑलरेडी। नोट्स के जो आपके पैटर्न है, वो नोट्स के पैटर्न वहाँ पर हैं। इन डेमो क्लासेस को देखिए, जांचिए, वहाँ पर डेमो करिए और आप अपना निर्णय लीजिए कि वास्तव में आपको किस प्रकार की पढ़ाई की ज़रूरत है और किस प्रकार के अध्ययन और शिक्षण की ज़रूरत है। यहाँ पर आप देखिए, आप में से बहुत सारे लोग उम्र में बहुत बड़े हो सकते हैं मुझसे, लेकिन परीक्षा के लिए आपको सही माध्यम, सही रणनीति और सही मटेरियल और सही अध्यापक का साथ मिलना बहुत ज़रूरी है। इन सभी विषयों के डेमो, आप हवा में अंधेरे में मत रहिए, इन सभी विषयों के डेमो को आप वहाँ पर जाइए, क्लिक करके देखिए और क्लिक करके जब आप डेमो देखेंगे चार चार तो आपको मालूम चल जाएगा कि आप जो निर्णय लेने जा रहे हैं वो आपके लिए कितना सही है। तो आप यहाँ से डेमो देखिए, उसी के नीचे परचेस का बटन है, आप वहीं से कोर्स को परचेस कर सकते हैं। जैसे ही आप कोर्स को परचेस करेंगे स्वतः ही आपको आईडी और पासवर्ड जनरेट हो जाएगा। इसके बाद 6 तारीख को संस्थान की तरफ से आपको संदेश देकर आपकी कक्षाएँ प्रारंभ कर दी जाएँगी। हमारे इस कोर्स में क्या-क्या है, इस नए बैच में क्या-क्या है, मैं आपको यह भी जानकारी दे दूँ, ध्यान दीजिएगा। अवधि आपकी 5 माह है। प्रत्येक दिन आपकी एक प्लस घंटे की क्लास, मान लो डेली आपकी एक समय पर एक प्लस घंटे की क्लास होगी 5 माह तक। आप उस क्लास को कभी भी देख सकते हैं। संस्थान का क्लास अपलोड करने का एक टाइम है, आप उस क्लास को कितनी भी बार देख सकते हैं और कभी भी देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। क्लियर? वो क्लास अगर एक बार अपलोड हो गई तो वो फिर आपके पास रहेगी, वो आपकी क्लास है। ऑफलाइन की तरह नहीं कि हम कहीं क्लास पढ़ने गए और हम बैठे और एक बार टीचर ने रामबाण निकाल दिया और रामबाण निकलने के बाद फिर वो रामबाण विलुप्त हो गया, इसके बाद फिर आप उसको नहीं देख सकते। नहीं, यहाँ पर टीचर रामबाण निकालेगा लेकिन उसको आप कई बार देख सकते हैं, उसको अंडरलाइन कर सकते हैं, उस क्लास को आप कई बार मेमोराइज कर सकते हैं, रिवाइज कर सकते हैं। तो यह फायदा होता है ऑनलाइन का। दूसरा, एक घंटे प्लस की class, daily live doubt session. अब आपको यह लगेगा कि सर हमने क्लास देख ली, हमें पूछना है तो हम कैसे पूछें? तो हर सप्ताह आपको 2 घंटे का एक लाइव डाउट सेशन भी मिलेगा। आप अपनी बात को कह सकते हैं, आपके जितने भी कमेंट्स होंगे उनको लाइव पढ़ा जाएगा और आपके प्रश्नों के उत्तर दिए जाएँगे। संस्थान के द्वारा इंफ्रास्ट्रक्चर में पूरी व्यवस्था की गई है कि आपसे लाइव इंटरेक्शन किया जा सके और आपके प्रश्नों के उत्तर दिए जा सकते हैं। टॉपिक वाइज टेस्ट, अध्याय बार, जैसे आपका एक टॉपिक कंप्लीट हुआ, 25 प्रश्न के माध्यम से जो संभावित प्रश्न है उस टॉपिक का रिवीजन भी कराया जाएगा, उससे कैसे प्रश्न बनना है इनको भी बताया जाएगा और एक लाइव टेस्ट की तरह उस टॉपिक को आपको कंप्लीट किया जाएगा। और जब 5 टॉपिक आपके कंप्लीट होंगे तो उसको एक यूनिट माना जाएगा, तो टॉपिक वाइज टेस्ट भी चलेंगे और यूनिट वाइज टेस्ट भी आपके चलेंगे, साथ-साथ आपकी पढ़ाई और लाइव डाउट सेशंस भी चलते रहेंगे।
PDF plus hand written notes. PDF वो नोट्स हैं जो आपको किताबों के माध्यम से मुख्य मुद्दों पर बनवा के आपको भेजे जाएँगे और हैंड रिटन नोट्स वो है जो टीचर आपको पढ़ा रहे हैं, उन टीचर के वर्षों के अनुभव के बाद उनके द्वारा स्वयं बनाकर आपको भेजे जा रहे हैं जो हस्तलिखित है। हैंड रिटन नोट से हमेशा प्रश्न आने की जो गुंजाइश होती है वो बहुत ज्यादा होती है, क्योंकि इसमें टीचर का अपना अनुभव समावेशित होता है। तो संस्था से हमेशा दो प्रकार के नोट्स प्रत्येक विषय के लिए आपको प्रदान किए जाते हैं। एक तो हैंड रिटन नोट्स किए जाते हैं और एक आपके प्रिंटेड नोट्स आपको दिए जाते हैं प्रत्येक विषय के लिए। संभावित प्रश्नोत्तर श्रृंखला यूनिट वाइज भी और पूरे सिलेबस से भी आपको संभावित प्रश्नोत्तर श्रृंखला दी जाएगी। टेस्ट सीरीज, जब आपका पाठ्यक्रम पूरा हो जाएगा तो एक स्तरीय टेस्ट सीरीज आपको यहाँ से प्रोवाइड की जाएगी ताकि अंतिम समय में आप अपनी तैयारी को अच्छे से जांच सकें और परख सकें। यह जो टेस्ट चलते रहेंगे ये तो अलग चलते रहेंगे, उसके बाद एक टेस्ट सीरीज भी आपको दी जाएगी और लास्ट में आपकी लाइव मैराथन रिवीजन क्लास होगी। लाइव मैराथन रिवीजन क्लास जिसमें जितना पाठ्यक्रम आपने पढ़ा है उस पाठ्यक्रम का एक बार पुनः आपको प्रारंभ से लेकर अंत तक रिवीजन कराया जाएगा विषय अध्यापक के द्वारा। इतना सब कुछ एक ही बैच के पैकेज में आपको मिल रहा है, वन बैच पैकेज में, है ना। तो मिनिमम कॉस्ट में maximum effort target with Alok online institute की तरफ से आप घर रहिए, आप घर पर ही पढ़िए, आपको कहीं निकलने की जरूरत नहीं है, आपको अपना टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। जब समय मिले उस क्लास को अच्छे से पढ़ लीजिए, एक बार मेमोराइज कर लीजिए। आप अपनी सभी जिम्मेदारियों का निर्वहन करते हुए इस बड़ी वैकेंसी में जो मौका मिला है आप बहुत आराम से अपनी तैयारियों को कर सकते हैं। और मैं ये कह रहा हूँ कि बदलते परिवेश में 100 साल पुराने, 100, आपको मालूम है आपकी जो परीक्षा हो रही है ये उत्तर प्रदेश इंटरमीडिएट शिक्षा अधिनियम 1921 के आधार पर हो रही है। 100 साल पुराना जो आपका नियम है उस पर आयोग आपकी परीक्षा लेने जा रहा है। इस परीक्षा में कई तरह के अप्स एंड डाउन्स हैं। जो मौका आपको मिला है इस बदलते परिवेश में जब डेली परिवर्तन हो रहे हैं, इस मौके को किसी भी कीमत पर आप अपने हाथ से जाने मत दीजिएगा, क्योंकि 15,508 पद बहुत पद होते हैं। आपने बीएड किया, आपने सपना देखा, आप में से बहुत सारे लोग तदर्थ शिक्षक के रूप में 20 वर्ष से पढ़ा रहे हैं। 35 अंक के वेटेज के साथ आपको मौका मिला है, उस पर भी मैं अभी चर्चा करने चल रहा हूँ। सामान्य शिक्षक और तदर्थ शिक्षक जो है कैसे एक दूसरे को प्रभावित कर रहे हैं, मैं उस पर भी बात करने चल रहा हूँ। लेकिन जो मौका मिला है इस मौके में आप तब सफल होंगे जब आज से ही आप अपने प्रत्येक दिन को अध्यापक की तरह जीना शुरू करेंगे, अध्यापक की तरह सोचना शुरू करेंगे और आने वाले पाँच माह के समय को आप बहुत अच्छे से यूटिलाइज करेंगे। यह विषय विशेषज्ञता है, ये सामान्य परीक्षा की तरह नहीं है। इस परीक्षा में प्रश्न और इस परीक्षा की प्रकृति अलग है, इस परीक्षा की डेप्थ अलग है और इस परीक्षा में कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। तो हम ये नहीं सोच सकते कि हम चीज़ों को कर लेंगे, बल्कि हमें पूरी मेहनत से चीज़ों को करने का प्रयास आज से ही प्रारंभ करना पड़ेगा। जितनी अच्छी प्लानिंग होगी, जितनी सटीक रणनीति होगी, उतना अच्छा प्रतिफल मिलेगा। और इसके लिए आपको एक योग्य अध्यापक की ज़रूरत है, एक योग्य टीम की ज़रूरत है, एक योग्य माहौल की ज़रूरत है। जब आप किसी बैच में होते हैं तो एक कंपटीशन का जो माहौल होता है वो आपको प्रेरित करता है पढ़ाई करने के लिए, तो आपको उस माहौल की ज़रूरत है। वो माहौल आपको target with Alok online institute दे रहा है उत्तर भारत के सर्वश्रेष्ठ विषय विशेषज्ञों के साथ, जो स्वयं तीन तीन चार चार बार के इंटरव्यूअर हैं, उन्होंने स्वयं इंटरव्यू दिया है और वो पढ़ा रहे हैं, वो ऑलरेडी पढ़ा रहे हैं। तो ऐसे विषय विशेषज्ञों की टीम के साथ target with Alok online institute आपके समक्ष है। ये तो हमारे बैच की विशेषताएँ होंगे। मैंने आपको बताया, डिस्क्रिप्शन में जाइए, ऐप है, ऐप को क्लिक करिए, सभी विषय के डेमो, जितने विषय हैं सभी विषय के डेमो वहाँ पर आपको मिल जाएँगे। इन सभी विषय के डेमो, चार चार डेमो, ऐप पे क्लिक करेंगे, स्टोर वाले बटन पर जाइए, स्टोर वाले बटन में TGT/PGT क्लिक करेंगे, सभी विषय आ जाएँगे, उनके डेमो आ जाएँगे और वहाँ पे से आप कोर्स को परचेस कर सकते हैं। पाँच नवंबर तक परचेस कर लीजिए, वेरीफाई करा लीजिए अपने प्रवेश को। छह नवंबर से मौका नहीं मिलेगा, छह नवंबर से अनवरत कक्षाएँ शुरू हो जाएँगे। हम बार बार यही नहीं करते रहेंगे कि लोगों को जोड़ते रहें और चलाते रहें, नहीं, पाँच नवंबर तक निश्चित तौर पर आप अपने प्रवेश को सुनिश्चित करा सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। अब कुछ महत्वपूर्ण जानकारियों पर भी बात कर लेते हैं। जैसे TGT/PGT के जो कुल पद है वो 15,508 है। प्रारंभ तिथि, आपके रजिस्ट्रेशन की जो प्रारंभ तिथि है वो 29 अक्टूबर है। अंतिम तिथि है जो 27 नवंबर है। परीक्षा तिथि जिस पर आयोग कार्य कर रहा है, जो आयोग के सदस्यों से बात हुई है, वो मार्च मध्य से लेकर मार्च मध्य से लेकर और मार्च अंत तक, मतलब मार्च मध्य से लेकर मार्च अंत तक आपकी परीक्षा हो जाएगी। अगर आज से ही हम टाइम की कैलकुलेशन करें तो लगभग लगभग आपके पास केवल पाँच माह का ही समय है, या उतना ही समय है जितना आपके लिए बहुत अनिवार्य है, क्योंकि इससे कम समय में इतने बड़े विषय वर्ग की तैयारी भी नहीं की जा सकती। और सामाजिक विज्ञान और विज्ञान के लोगों को तो दो दो कॉम्बिनेशन तैयार करने हैं, तो उनके लिए चुनौतियाँ यहाँ पर बड़ी हैं। तो इन चुनौतियों से आप कैसे निपट सकते हैं? इन चुनौतियों से आप ऐसे ही निपट सकते हैं कि आज से ही आप अपने आप को तैयार करना प्रारंभ करिए, क्योंकि बड़े-बड़े विषय आपको तैयार करने हैं। होम साइंस का नेचर ऐसा है कि होम साइंस में आपको बायोलॉजी पढ़नी है, एक विषय में आपको दो-दो विषय पढ़ने हैं, तो ये बहुत आसान टास्क आपके लिए नहीं होने जा रहा है। तो तैयारी आपको शुरू अभी से करनी पड़ेगी। प्रत्येक विषय का नेचर अलग है। जैसे गणित वाले हैं गणित का इतना बड़ा भाग है कि आज तक आप कंपटीशन के लिए जितनी गणित कर पढ़ते थे, जैसे बहुत सारे लोग हैं वो कंपटीशन से जुड़े रहे होंगे, एसएससी, बैंक, रेलवेज, या उन्होंने लोक सेवा आयोग की परीक्षाएँ नहीं होंगी, कमीशन की गणित से भी वो जुड़े रहे होंगे, लेकिन इस गणित का नेचर उस गणित से बिल्कुल अलग है। आप संदीप सर के कुछ वीडियो देखिए तो आपको समझ में आएगा। इस गणित का पाठ्यक्रम भी बहुत अलग है और पाठ्यक्रम बहुत बड़ा है, तो उसके लिए आपको तैयारी अभी से विस्तृत रूप से करनी पड़ेगी। आपको यहाँ पर इंग्लिश में लिटरेचर भी पढ़ना है और व्याकरण भी पढ़ना है, संस्कृत में भी आपको व्याकरण भी पढ़ना है और साहित्य भी पढ़ना है, हिंदी में भी आपको साहित्य पढ़ना है और व्याकरण पढ़ना है। तो ये नेचर के हिसाब से एक बड़ा वर्ग है। आप कंपटीशन के लिए क्या पढ़ते हैं? केवल व्याकरण पढ़ते हैं, आपको साहित्य नहीं पढ़ना होता है। तो एक अलग तरह की परीक्षा है जिसमें आपके समक्ष एक अलग तरह की चुनौतियाँ हैं। तो सामान्य कंपटीशन से थोड़ा सा अलग करके इसको देखिए, अपने आसपास के माहौल को भी बदलिए और थोड़ा सा सोचिए कि अगले पाँच महीने हम इस परीक्षा को करना चाहते हैं। जब तक आपके अंदर जज्बा नहीं होगा तब तक आप इसको नहीं कर पाएँगे। पहले अंदर से आपको दृढ़ होना पड़ेगा इस परीक्षा को पास करने के लिए, क्योंकि ये आसान टास्क की तरह नहीं है कि छोटा सा पाठ्यक्रम हम कर लेंगे। इसके लिए आपको मन लगाकर जुटना ही पड़ेगा। नोट्स से, रिवीजन से, टेस्ट सीरीज से, डेली रिवीजन से, डेली क्लासेस से पाँच महीने जब आप अपने आप को अपने विषय के काफी आसपास रखेंगे, रिवीजन के आसपास रखेंगे, तथ्यों के आसपास रखेंगे, निश्चित रूप से आप परीक्षा में सफल होंगे। कोई आपकी एक सीट रोक नहीं सकता। इसके बाद देखते हैं कुछ विषय ऐसे हैं जिनके प्रवेश अभी प्रारंभ नहीं हुए हैं, जैसे कला है, कॉमर्स है, कृषि है, समाजशास्त्र। ये सभी के प्रवेश दूसरे चरण में प्रारंभ होंगे 19 नवंबर तक, 19 नवंबर से। तो जो भी इस विषय के अभ्यर्थी हैं जो लगातार संस्थान से कॉल कर रहे हैं वो थोड़ा सा वेट करेंगे। 19 नवंबर तक आप वेट करेंगे और 19 नवंबर से आपके ये विषय भी प्रारंभ हो जाएँगे। संस्थान सर्वश्रेष्ठ विषय विशेषज्ञों के साथ इन विषयों को भी प्रारंभ करने आपके समक्ष चल रहा है। इसके बाद अगर हम आगे बढ़ते हैं, देखिए उत्तर प्रदेश में 4500 से अधिक जो शिक्षकों की भर्ती हो रही है, यह उत्तर प्रदेश इंटरमीडिएट शिक्षा अधिनियम 1921 के आधार पर हो रही है, जो 100 वर्ष पुरानी प्रथा है। 100 वर्ष। आपने अलग-अलग वेरिएशंस भी देखे होंगे। जैसे अगर कला वर्ग में आप जाएँ तो कला वर्ग में डिप्लोमा को वरीयता दी गई है बीएड पर। यदि आप इंटरमीडिएट में डिप्लोमाधारी हैं तो भी आप कला से टीजीटी दे सकते हैं। क्लियर? जीव विज्ञान और विज्ञान का मामला आपने देखा ही है कि अगर आपने बायोलॉजी से और बॉटनी से आपने अगर बीएससी किया है तो आपको मौका नहीं दिया गया है, लेकिन अगर आपने फिजिक्स और केमिस्ट्री से किया है तो मौका दिया गया है। जीव विज्ञान वाले सभी अभ्यर्थी मेरी बात को अब ध्यानपूर्वक सुने। देखिए जीव विज्ञान का जो मामला है, जीव विज्ञान के मामले को सुलझा लिया गया था। 2013 और 2016 की परीक्षा में जब जीव विज्ञान मामला बना तो उस मामले को सुलझाया इस प्रकार से गया था कि दो तरह के नोटिफिकेशन आपको दिए जाएँगे, एक विज्ञान एक करके जिसमें फिजिक्स और केमिस्ट्री होगा, और एक विज्ञान दो करके जो किसका होगा, जीव विज्ञान का होगा।
विज्ञान दो का जो तैयारी तो पूरी कर ली गई थी नोटिफिकेशन की, लेकिन वो शासन स्तर पर वेरीफाई नहीं हो पाया और शासन स्तर पर वेरीफाई नहीं होने के कारण इस विज्ञप्ति के साथ वो विज्ञप्ति नहीं आ पाई। लेकिन 5 नवंबर तक आप लोग इंतजार करिए, 5 नवंबर के बाद उस पर निर्णय लिया गया है और शासन स्तर से विज्ञान दो करके आपकी जो विज्ञप्ति आएगी उसमें निश्चित रूप से जीव विज्ञान शामिल होगा। आप इस बात को बिल्कुल, आप बिल्कुल हताश ना हो, आसान्वित रहें और निश्चित रूप से यहां से जो भी जानकारियां आपको दी जाती हैं वो पूर्णतः एथेंटिक जानकारियां आपको दी जाती हैं। तो 5 नवंबर का आप इंतजार करिए, 5 नवंबर का इंतजार करिए। विज्ञान दो करके एक और विज्ञप्ति में सुधार होगा, जल्दी ही आपको 5 नवंबर तक इसकी सूचना दी जाएगी और जीव विज्ञान वालों को भी इसमें मौका मिलेगा। तो ये जीव विज्ञान वाले क्लियर है। अब सामान्य शिक्षक और तदर्थ शिक्षकों की एक बार बात कर लेते हैं। देखिए, सामान्य शिक्षक के लिए प्रक्रिया एकदम साफ है, 125 प्रश्न है और एक प्रश्न आपका 4 अंक का है, टोटल आपका 500 अंक का पूर्णांक हो गया। सुप्रीम कोर्ट का जो गाइडेंस था उसके आधार पर आप ये सभी लोग ये जान रहे हैं कि मार्च में ये परीक्षा अगर नहीं कराएंगे तो 2021 तक इस वैकेंसी को नहीं भर सकते, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट पहले ही, आप जानते हैं कि शिक्षकों की कमी है विद्यालयों में। सुप्रीम कोर्ट पहले ही ये निर्णय ले चुका है कि जो तदर्थ शिक्षक पढ़ाते थे वो जुलाई 2021 के बाद नहीं पढ़ाएंगे। आपको इनको एक प्रक्रिया के तहत, सामान्य प्रक्रिया के तहत शिक्षकों के रूप में नियुक्त करना है, इनकी दक्षता, दक्षता की जांच करके और इनके ज्ञान की जांच करके। उसके लिए इनकी 20 वर्ष की जो सेवा है, मान लीजिए 20 वर्ष से पढ़ा रहे हैं, कोई 15 वर्ष से पढ़ा रहे हैं, कोई 10 वर्ष से पढ़ा रहे हैं, उनको तदर्थ शिक्षक कहा गया। इनके लिए 35 नंबर का वेटेज भी दिया गया है। पर ईयर जो वेटेज है वो 1.75 का है। इसका आप समझ लीजिए। सामान्य जो शिक्षक है उसके लिए जो एक प्रश्न होगा वो 4 अंक का होगा, उसका पूर्णांक 500 का होगा। तदर्थ शिक्षक भी उसी फॉर्म को भरेंगे, लेकिन उनका जो पूर्णांक होगा वो 465 का होगा और एक प्रश्न होगा वो 3.72 का होगा। एक प्रश्न इनके भी 125 होंगे, लेकिन 125 में एक प्रश्न जो होगा वो 3.72 का होगा, तो इनका टोटल कितना बनेगा, 465 बनेगा। 35 नंबर जो इनके होंगे वो 35 नंबर इनके क्या होंगे, एडिशनल होंगे, भारांक होंगे। ये भारांक इनको कैसे मिलेंगे, 1.75 मार्क्स पर ईयर के हिसाब से। अब ईयर की कैलकुलेशन कैसे की जाएगी इसको भी समझ लीजिए। आप यदि पढ़ा रहे हैं किसी विद्यालय में और आपके पास अनुभव है तो एक वर्ष के अनुभव पर आपको 1.75 अंक दिए जाएंगे। उस अनुभव को वेरीफाई कैसे किया जाएगा, आपके पास ट्रेजरी भुगतान की रसीद हो, बिल हो, आपको जो आपको जो नियुक्ति दी गई होगी उसका भुगतान आपको ट्रेजरी द्वारा आवंटित खाते में किया जा रहा होगा।
उस भुगतान की अगर रसीद आपके पास है तो आपका अनुभव वेरीफाई माना जाएगा। उस भुगतान का स्टेटमेंट आपके पास है पर ईयर, तो एक नंबर ए, एक वर्ष के भुगतान का जो अंक है वो आपका कितना है, एक दशमलव सात पांच है। एक वर्ष का भुगतान वेरीफाई करने पर एक वर्ष की सेवा वेरीफाई होगी और एक वर्ष की सेवा पर कितना है, एक दशमलव सात पांच है। इसी प्रकार अगर आपकी 20 वर्ष की सेवा है तो ये टोटल भारांक कितना है, 35 है। तो अब वो जमाना गया जब हम विद्यालय से सर्टिफिकेट बनवा के लिखवा लेते थे कि सर्टिफिकेट हमारा हो गया और निश्चित रूप से यहां पर हमको इतना मिलेगा, नहीं, अब नहीं मिलेगा। बाकी समस्त तरह के भारांकों को खत्म कर दिया गया है, बीएड के भारांक को खत्म कर दिया गया है, पीएचडी के भारांक को खत्म कर दिया गया है, एमफिल के भारांक को खत्म कर दिया गया है। केवल तदर्थ शिक्षकों को ये भारांक है, वो भी आपके ट्रेजरी बिल भुगतान की रसीद के आधार पर पर ईयर आपको मिलेगा। तो जो लोग तदर्थ शिक्षक है वो भी सामान्य शिक्षकों की तरह ही तैयारी में जुट जाएं और ये जो आपने मेहनत की है उस मेहनत के ये अंक आपके आपको आसानी से मिल सकते हैं अगर आप वास्तविक रूप से पढ़ा रहे थे और आपके पास रिकॉर्ड है। तो ये कुछ ऐसे प्रश्न थे जो लगातार फ्रिक्वेंटली आप लोग पूछ रहे थे, उन प्रश्नों का आज जवाब देने की कोशिश की गई। बहुत जल्दी संस्थान की तरफ से आपसे आपके लिए एक लाइव सेशन का आयोजन किया जाएगा। उस लाइव सेशन की सूचना आपको थंबनेल के माध्यम से, कम्युनिटी पोस्ट के माध्यम से दी जाएगी। TGT/PGT के सभी अभ्यर्थियों के लिए ये लाइव सेशन होगा, फोन कॉल, पहले से सूचना आपकी होगी और आयोग के सबसे महत्वपूर्ण सदस्यों के साथ रहने वाले व्यक्ति जो आयोग की क्रियाविधि से जुड़े हुए हैं, आयोग की कार्यविधि से जुड़े हुए हैं, जिनको बहुत अनुभव है, जिनके अंडर में बहुत सारे लोग चयनित हो चुके हैं और जो स्वयं इंटरव्यू दे चुके हैं, इन ऐसे व्यक्ति के साथ आपको बिठाला जाएगा, अनिल मिश्रा सर के साथ, जो बहुत अनुभवी हैं। और आप यहां से जब लाइव फ़ोन कॉल करेंगे तो निश्चित रूप से आपके सभी प्रकार के जो भी प्रश्न है, चाहे वो कॉम्बिनेशन से रिलेटेड हो, चाहे वो कार्यविधि से रिलेटेड हो, चाहे वो परीक्षा से रिलेटेड हो, चाहे तैयारी से रिलेटेड हो, चाहे वो तकनीकी ज्ञान से रिलेटेड हो, जो आप तकनीकी ज्ञान चाहते हैं इस परीक्षा के बारे में, सभी प्रश्नों का उत्तर देने का हम लोग पूरा प्रयास करेंगे। जल्द ही इस सत्र का आयोजन आप सभी लोगों के लिए किया जाएगा ताकि आपके मन मस्तिष्क में जितने भी प्रश्न हैं वो निकल सकें और आप एकाग्र होकर अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकें। Target with Alok online institute Alok sir के कुशल निर्देशन में हमेशा ये प्रयास कर रहा है कि आपको TGT/PGT की एक सीट न केवल दिलाएं बल्कि रैंकर्स भी दें, क्योंकि इससे पहले जो भी शिक्षण की परीक्षाएं हुई हैं target with Alok online institute ने रैंकर्स दिए हैं। हम पूरी रिसर्च टीम के साथ, नोट्स के साथ, अध्यापकों की अनुभवी टीम के साथ इस परीक्षा के सभी विषयों के अभ्यर्थियों के प्रवेश को आमंत्रित करते हैं। आप सभी लोग आइए, target with Alok online institute से जुड़िए और निश्चित रूप से आप अपनी एक सीट पक्की करिए। हम इंतजार कर रहे हैं। प्रवेश प्रक्रिया में बता चुका हूं 5 नवंबर तक ही केवल खुली है। नए बैच की कक्षाएं 6 नवंबर से प्रारंभ होगी। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।